हेलो तो कैसे हैं आप सब आज हम आपके लिए लेका हैं गलत से इंसे बरें गेम प्ले वीडियो में वीडियो सुरू करते हैं बिना किसी बख्चो दिया इंट्रो तो आपने देखी लिया होगा मतलब कॉंफिनेंस लेवल 249 तो आज हम आ चुके हैं से वर्णी और हमारी किस्मत तो वैसी खराब है और उतारती हमें एक मिलती है का नाइट एट और शॉडगन और उतनी जब तक हम लूट रहे होते हैं तो हमारे चार नंबर टीमेट को खतम करते थे वह पिश्टल से तो चलो फिर इसका बदला लेते हैं फिर यह इनका पहला टीमेट गया और यह रायर का दूसरा टीमेट इन बेचारों की भी किस्मत खराब थे कि इन्हें अभी तक गन नहीं मिले दी लेकिन इनके एक टीम मेट को रश करता हूँ एक एम लेकर तो इसे देखिए का से फिर आए यहां पर इस स्कॉर्ड का तीन बंदे नौक थे और इनका चौथा बंदा हमें पता नहीं कहा था तो धूंडते हैं फिर उन्हें पहले अपने किल पूरे करते हैं फिर धूंडते होने तो यहां हम इनसे लूट करी जाए थोड़ी सी और चलते हैं उसके बाद फिर इनके टीम मेट को रूनने चौथे नंबर को तो हम इदर आगे जा थे तो चर्च की तरह से फाइरिंग हो रही थी तो चलते है फिर और इस स्कॉर्ड का चौथा मेंबर यहीं था तो चलिए अगर उसकी पेटी बनाते हैं तो यहां पर हमारे टीम मेड दूसरी स्कॉर्ड से फाइट ले रहे थे तो हम भी चलते हैं उनके साथ पहले यहां पर एक बंदा है उसे मारते हैं फिसकॉर्ड चलते हैं अब चलते हैं अपने टीम मेट के पास को यह को जैसे लुट कर रहे थे तो यहां सामने से गाड़ी आती है लेकिन इस कार्ल इतने घटी आ यह ना मतलब बिना अटाश्मेंट के यह चलती ही नहीं सई तो फिर आप लूट करते हैं हेल होल करके पहले हील करते हैं फिर लूटते हैं थोड़ा उसके बाद चलते हैं यहां से लेकिन अभी वो जो गाड़ी से बंदा गया वो अभी वापस आएगा देखना हाल करें तो हम यहां हम रूटते हैं लूट कर रहे होते हैं और यहां लूट कर रहे होते तो आपस में लड़ रहे होते हैं तो फिर उन्हें भी देखते हैं कि और इस कारल से तो कभी सहमत ही नहीं हुए है मतलब इतनी ज्यादा यह हिलती है बिना अटाइच्मेट के देखना कि मतलब इससे बढ़िया तो यह क्या मैं तो यहां बॉट मार रहे होते हैं तो उधर हमारे टीम मेट को कोई नौक कर देता है और यह वही होता है जो लास्ट गाड़ी लेके भागा होता है तो चलते हैं फिर अपने टीम मेट के पास और यहां देखना क्या गलस सीन होता है कि यहां में उस बंदे के लोकेशन नहीं पदा गी तो हम सीधा रिवाइब पर चले आते हैं और क्या गलस सीन होता है कि रिवाइब करते टाम कैंसल नहीं होता रिवाइब और यह देखिए यहां रिवाइब टैंसल नहीं हुआ है तो यहां तो हमारा टीम मेट पूरे में खतम हो गए हम यहां से हील हुल करते हैं और अपनी टीम मेट की पेटी लूटते हैं और चलते हैं फिर और अब हम यहां से जाते हैं रिजॉक रिजॉक में देखना क्या गलसीन होता है अब है अब है तो रिजॉक की पहाड़े बंदे होते हैं यानि दो स्कॉर और वह आपस में फाइट ले रहे होते हैं और जब तक हम पहुंचते हैं तो आएक स्कॉर खताम हो जाती है है तो देखिए त्यासे ठेलते दूसरी स्कॉर्ड को तो जैसे हम यहां पहुंचते तो फाइरिंग होती है रिजॉक की पाड़ी के तो हम यहीं गाड़े रोक के चलते हैं भी रागे रश्कनने पाइब की तो यहां पर मेरे टीम मेड़ बोलता है कि हमारे पास M24 है तो हम यहीं से फाइरिंगे लेकिन हमारे तो अंदर के जो कीडे हैं आ वो कुछ और ही कह रहती वहों कहते हैं रश करते सीधा तो हम बाई अपने आपने अंदर के केड़े की सूंते हैं और सिधा रश करने चले जाता है तो यहां पर हमें यह नहीं पता होता है कितने वहां पर एनन्यimeES है तो हम पहले चेक करते हैं कितने अनिमीज है उसके बाद अरश करते हैं तो पहले तो मेरे को दो दिखते हैं और जैसी तीन अनिमीज दिखते हैं तो पीछे से हमार टीम मेट कवर फार देता है तो यहां पर इन्होंने हमें देख लिया तो अब करते हैं फिर रश तो एक ने हम पर मोली मारी तो वह मोली से तो हम बच गए तो करते हैं वह उसने रश किया तो हम भी उस पर अधिक है तो यहां हमारे टीम मेड ने इसके दो बंदे नौक करदेते हैं और एक झां कर देते हैं और जबन सिंग्विण रहे हुते हैं और स्कूल से फ़ारिंग आती है सिंगल टैप पर मतलब न पुरा कर चुका हुता है एक स्फ или बास्ति दये तो बूज न हमाइब करते हैं तो अब चलते हैं लोल करके लूट करके तो हीद करने के बाद है जा रहोते हैं तो सामने चलती है फ्लेर कि हम जैसे यहां से निकलते हैं तो सामने हमें दिख जाती है फ्लेयर और यहां पर हमारे टीमेट को आवाज नहीं आ रही होती है तो यानि उसे हमने इतनी बार बोला कि सामने फ्लेयर है फ्लेयर है और वह भाई साव हमें जोर्जो पूल ले जा रहे होते हैं तो फिर अचाना जिनकी अवाज आने शुरू हो गई तो हमने उन्हें बताया कि फ्लेयर इधार है जोर्जों में नहीं और फिर हम चलते हैं रच करने और हम नहीं यहां सोचा कि फूरी स्कॉर्ड होगी फ्लेयर के पास लेकिन यहां तो सिंगल बंदा होता है कि और सिंगल बंदेपे क्या ही केल मिलेंगे कुछ नहीं बहुँता कि तो लेकिन फिर भी केल तो करना ही या यानि किल तो चाहिए होते हैं हमें तो चलते हैं फिर सिंगल पर ही रश करने हैं उससे पहले हम थोड़ा ड्रॉप पर जाते हैं तो यह टीम मेड को कुछ चाहिए होता है हेलमेट वैस्ट तो ड्रॉप लूटने चलते हैं तो यहां से हम लूटते हैं ड्रॉप और चलते हैं फिर किसी की ड्रॉप लूटने और यहां पर इसोलो बंदे के पास क्या ही लूट होती है मतलब इतनी अच्छी किस्मत है बंदेगी कि मतलब दोनों खतरना गने आ गई कि आज तक हमारी ऐसी किस्मत नहीं हुई कि एक ड्रॉप में दोनों खतरना गने आ जाए मतलब आप समझ रहे हो एडवल्यू एम और एम टूफोर नाइन मतलब और यहां पर हैड़ लगता उसे लेकिन वह नौक नहीं होता मतलब लेवल थी होता है अगले के पास तो फिर हम देख रहे हैं कि आप कितने बंदे हैं लेकिन हमें एक ही सपोर्ट होता है अब तो पर चलते हैं फिर उस पर रश्करने अब तो यहां हम आ चुके थे उस पर रश्करने लेकिन भाई साब यह हमारे हां तो ना मरके हमारे टीमेट के हां तो मर जाता है और यहां पर मैं उसे हमने सुझा यह दोबारा आएगा तो हम सपरे देते हैं लेकिन वह हमारे टीमेट के तरफ चले जाता है और उसके हां तो मर जाता है तो फिर चलो लूटते हैं इसकी पेटी और चलते हैं फिर यह से बंदेर उनने अब साथ बंदेर आयाते हैं टोटल तो अब लूट तो हो गई अब चलते हैं फिर एनिमी इसके पास तो जोन काफी बड़ा था और एनिमी बहुत कम तो एनिमी ढूंदते हैं तो यहां गाड़ी घुमा रहे थे हमें एक भी एनिमी नहीं मिला तो जैसे हम रीच के उपर जा रहे थे तो पिछे दो दो ट्रॉप होती हैं तो अब हमने सोचा कि दो ड्रॉप है तो एनिमी इस तो आएंगी इस करके हम चलते हैं ड्रॉप पे और यहां देखना मतलब क्या ही एम टूफोर नाइन का सप्रेय है कि यानि एम टूफोर नाइन मतलब कॉन्फिनस टूफोर नाइन कि वह बिचारों को तो पता भी नहीं लगता ही कब बेटी बन गई कि तो जैसी हम यहां आते तो एक गाड़ी और आ जाती है तो देखना आप क्या सीन होता है उनके साथ कि मतलब इनको पता भी नहीं लगता और उनकी पेटी बन जाती है कि तो अब एक बंदा बचाता और वो साथ में स्कॉर्ड वाश में बठा हुआ था कैंप करके तो फिर देखते हैं उसे भी तो यहां हमारा सब गुरुजा लेकर बैठा होता है अंदर और यह था वो लास्ट बंदा और चिकन डिनर वीडियो कैसी लगी लाइक कर लाइक करना कमेट करके जरूर बताएं मिलते हैं अगली वीडियो में